हेलो फ्रेंड्स, मैं यशराज स्वागत करता हूं आप सभी का TSE the Struggler's Education YouTube channel पे for your struggle with your struggle. So दोस्तों, हमने आप लोगों के लिए यूट्यूब पर एक फ्री बैच स्टार्ट करी है, एक फ्री सेशन स्टार्ट करा है, जिसमें रेगुलर बेसिस के ऊपर आपके जो करंट अफेयर के महत्व के मुद्दे हैं उसके ऊपर हम डिटेल में डिस्कशन करते हैं, डिटेल में आपको वीडियो प्रोवाइड करते हैं। सो, ऐसे ही एक महत्व के मुद्दे के साथ आज मैं आप लोगों के समक्ष हाजिर हुआ हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा इंपॉर्टेंट सेशन। जो भी स्टूडेंट आरआरबी रेलवे की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अभी एनटीपीसी का एग्जाम चल रहा है, आगे जो है वो ग्रुप डी का एग्जाम आएगा, इसके बाद जो है वो एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस, आपका state PSC, UPSC, police exam, defence exam, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपके लिए ये सेशन बेहद ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि करंट अफेयर आपका एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपकी सारी एग्जाम में कॉमनली पूछा जाता है। ठीक है, चलिए आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है वो है important days of November. November के महत्वपूर्ण दिन के बारे में बात करेंगे। इससे पहले हमने जो है वो दो वीडियो बनाए जिसमें जनवरी और दिसंबर इन दोनों मंथ के इंपॉर्टेंट डेज के बारे में डिस्कशन करा। अभी जो है वो हम इस वीडियो में नवंबर के बारे में बात करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। एक नवंबर को सबसे पहले टोटल तीन दिन मनाया जाता है। एक नवंबर को सबसे पहला है वर्ल्ड वेगन डे। देखिए यहाँ पे दो वर्ड है आप लोगों के लिए, एक है वेगन और दूसरा है वेजिटेरियन। जनरली इन दोनों वर्ड में कंफ्यूजन होता है। वेजिटेरियन यानी शाकाहारी, इसका हमें पता है जो भी एनिमल है या बर्ड है उसको जो भी खाते हैं वो नॉन वेज में आता है, और जो शाकाहारी वो उसका वो उसको नहीं खाता है। जो भी एनिमल है बर्ड है उनको नहीं खाते, उनको हम वेजिटेरियन कहते हैं। लेकिन वेगन जो है वो वेजिटेरियन से भी एक लेवल ऊपर है। जो भी एनिमल या बर्ड में से जो भी कोई भी प्रोडक्ट बनती है वो कोई भी प्रोडक्ट को भी कंज्यूम नहीं करते हैं वेगन लोग, यानी शाकाहारी लोग। हम दूध खाते हैं, छाछ खाते हैं, ठीक है, घी जो बनता है वो हमारे काऊ में से ही बनता है, लेकिन वो एनिमल में वो एनिमल की ही एक प्रोडक्ट है। तो वेगन लोग जो है वो वो भी नहीं खाएंगे। जो भी प्रोडक्ट एनिमल में से किसी बर्ड में से बनती है उसको भी कंज्यूम नहीं करेंगे, उसको हम कहते हैं वेगन लोग। तो उन लोगों के लिए जो दिन मनाया जाता है वो फर्स्ट ऑफ नवंबर है। इसके अलावा पुडुचेरी लिबरेशन डे दो हज़ार बीस में जो है वो सिक्सटी सिक्स्थ पुडुचेरी लिबरेशन डे मनाया गया। इसका फॉर्मेशन एक नवंबर नाइनटीन फिफ्टी फोर को हुआ था। फ्रेंच में से जो इसको आज़ादी मिली थी, फ्रेंच पहले टेरिटरी हुआ करती थी, इसके बाद जो एक नवंबर नाइनटीन फिफ्टी फोर को जो वो फ्रेंच लोग यहाँ से गए और हमने जो है यूनियन टेरिटरी पुडुचेरी को घोषित किया। इसके अलावा तीसरा दिन है the army aviation corps thirty fifth rising day. ये आर्मी एविएशन कॉर्प्स क्या है? तो एक इंडियन आर्मी की एक विंग है, एक टीम है। हर एक जो भी इंडियन आर्मी होती है, नेवी होती है या हमारी इंडियन एयरफोर्स है, सबको अपनी अपनी एक टीम होती है, बटालियन होती है। तो सबसे यंगेस्ट इंडियन आर्मी की बटालियन टीम माना जाता है द आर्मी एविएशन कॉर्प्स को, जिसका फॉर्मेशन एक नवंबर नाइनटीन एटी सिक्स को हुआ था। दो नवंबर की बात करें तो international day to end the impunity of crimes against journalist. जो जर्नलिस्ट के अगेंस्ट में क्राइम होते हैं उनको याद करने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए दो नवंबर का दिन मनाया जाता है। दो नवंबर ही क्यों? क्योंकि दो नवंबर दो हज़ार तेरह को जो है वो दो फ्रेंच जर्नलिस्ट थे उनकी हत्या कर दी गई थी माली में। अफ्रीकन कंट्री है माली, वहाँ पे उनका असैसिनेशन हुआ था। इसीलिए पाँच नवंबर की बात करें तो वर्ल्ड सुनामी डे मनाया जाता है पाँच नवंबर को। छः नवंबर की बात करें तो international day for preventing the exploitation of environment in the war and armed conflict. जो भी वॉर होता है, आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट होता है, उसमें आ, किसी भी देश, जो भी देश उसमें इन्वॉल्व है, उसका जो सोशल और इकोनॉमिक इम्पैक्ट तो पड़ता ही पड़ता है, लोगों की जानें जाती है वहाँ पे, ये सब तो होता ही होता है। इसके अलावा हमारे एनवायरनमेंट को भी बहुत ही नुकसान वहाँ पे उठाना पड़ता है। इसीलिए उसको याद करने के लिए छः नवंबर का दिन जो है वो exploitation of environment in the war and armed conflict को मनाया जाता है। एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ? 2001 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ। ठीक है, पुडुचेरी के बारे में बात करेंगे तो इसका फॉर्मेशन एक नवंबर 1954 को हुआ। अभी चीफ मिनिस्टर वी नारायणसामी है, lieutenant general doctor Kiran Bedi है, जिन्होंने अभी जस्ट एक दिन पहले, आज का ये आई थिंक करंट अफेयर है, sixteen of Feb, sixteen of Feb का करंट अफेयर है कि डॉक्टर किरण बेदी जी को जो है वो पुडुचेरी के लेफ्टिनेंट लेफ्टिनेंट गवर्नर के पद से उनको हटाया गया है। किरण बेदी वही है जो भारत की पहली महिला आईपीएस थी। चार डिस्ट्रिक्ट है पुडुचेरी के, देखिए देख लेते हैं चार डिस्ट्रिक्ट, क्योंकि एक थोड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है। ये चार डिस्ट्रिक्ट एक जगह पे नहीं है, चार डिस्ट्रिक्ट जो है वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में फॉल करते हैं पुडुचेरी के। देखिए ये है आपका पहला डिस्ट्रिक्ट यनम, पुडुचेरी का पहला डिस्ट्रिक्ट है यनम, जो आंध्र प्रदेश के एरिया में फॉल करता है। ये पूरा आंध्र प्रदेश स्टेट का जो है वो एरिया है, वहाँ पे जो यनम फॉल करता है। दूसरे दो डिस्ट्रिक्ट ये है पुडुचेरी और तीसरा है कराईकल, ये दोनों तमिलनाडु में फॉल करते हैं। और चौथा डिस्ट्रिक्ट माहे जो है वो केरला के एरिया में फॉल करता है। तो ऐसे उसके चार डिस्ट्रिक्ट डिवाइडेड है। लोकसभा की एक सीट है, राज्यसभा की एक सीट है और वहाँ के लेजिस्लेटिव असेंबली में थर्टी थ्री सीट है। याद रखिएगा अभी के टाइम पे दिल्ली और पुडुचेरी एकमात्र ऐसे यूनियन टेरिटरीज है जिसको लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट दी गई है। ठीक है, अभी जम्मू एंड कश्मीर को भी दी गई है, जम्मू एंड कश्मीर को भी लेजिस्लेटिव असेंबली की 114 सीटें दी गई है जो जब उसको यूनियन टेरिटरी बनाया गया, लेकिन अब इसके इलेक्शन नहीं हुए हैं, इसलिए अभी के टाइम पे हमें सिर्फ दिल्ली और पुडुचेरी दो ही यूटीज़ को याद रखने हैं कि जहाँ पे विधानसभा है। स्टेट का फ्लावर कैनन बॉल ट्री है, स्टेट ट्री इंडियन बेल है, स्टेट का बर्ड एशियन कॉयल है और स्टेट का एनिमल इंडियन पाम स्क्विरल है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में बात करेंगे, एक ही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोई भी नेशनल पार्क नहीं है और एक ही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो एकदम ईजी है याद रखने के लिए, उसुडू और पुडू, ऐसा ही याद रखना है। पुडू में भी डू आता है और उसुडू में भी डू आता है। तो पुडुचेरी की एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है? उसुडू, आपको सिर्फ डू याद रखना है। ठीक है, फेस्टिवल्स एंड फेयर्स की बात करें तो Villianur temple car festival, Veerampattinam car festival, Fettadi Puducherry. Dances के बारे में बात करें तो भैरवी, गराड़ी, यक्षगण, इसका ओरिजिनेशन जो है वो कर्नाटका से हुआ है, लेकिन फिर भी पुडुचेरी में जो है ये डांस मनाया जाता है। मोहिनीअट्टम की बात करें तो इस डांस का भी फॉर्मेशन केरला में हुआ है, लेकिन हमें पता है कि केरला में माहे है, माहे, ये भी एक पुडुचेरी का डिस्ट्रिक्ट है माहे, जो केरला में फॉल करता है, इसीलिए मोहिनीअट्टम भी पुडुचेरी में डांस मनाया जाता है। आर्मी एविएशन कॉप्स के बारे में बात करें तो इसका फॉर्मेशन 1 नवंबर 1986 को हुआ, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। डायरेक्टर जनरल अभी कंवल कुमार सिंह है और इंडियन आर्मी का ही एक पार्ट है जो यंगेस्ट एविएशन कॉप उनकी टीम मानी जाती है। सेवन्थ ऑफ नवंबर की बात करें तो national cancer awareness day, birth anniversary of madam Curie. Madam Curie का नाम जब भी हम लेते हैं तो हमारे दिमाग में एक ही वर्ड आता है कि रेडियो एक्टिविटी। जी हाँ बिल्कुल, उन्होंने दो जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट थे रेडियम और पोलोनियम, इन दोनों का जो है वो डिस्कवरी किया था, इसीलिए मैडम क्यूरी की बर्थ एनिवर्सरी को 7 नवंबर को मनाया जाता है। इनके बारे में आगे हम डिस्कशन करने वाले हैं। Eighth of November international day of radiology. Radiology क्या है? जो एक्सरे होता है हमारा, ठीक है, कहीं भी, भी हमें पैर पे चोट आती है तो सबसे पहले एक्सरे कराने के लिए बोला जाता है हमारे बोन का, तो वो एक्सरे के रिलेटेड जो भी स्टडी होती है उसको रेडियोलॉजी बोला जाता है। 2020 की थीम कौन सी है? Radiologist and radiographers supporting patient during COVID nineteen. याद रखना मैं बोल रहा हूँ 2020 की थीम, क्योंकि हम ये नवंबर 2020 का जो है वो डेज कवर कर रहे हैं इसीलिए, ठीक है। एनिवर्सरी है जो विलियम रॉन्टजन करके पर्सन थे जिन्होंने एक्सरे का डिस्कवरी किया था, इसी दिन किया था एट्थ ऑफ नवंबर 1995 को, इसीलिए। और इनको रॉन्टजन को, विलियम रॉन्टजन को नोबेल प्राइज़ भी दिया गया फिजिक्स में 1901 में, ठीक है। इसके अलावा 8 नवंबर को बर्थ एनिवर्सरी पुला देशपांडे की मनाई गई, 101वीं बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई। कौन है पुला देशपांडे? महाराष्ट्र के एक राइटर है, ह्यूमरिस्ट है, जिनका पूरा नाम है पुरुषोत्तम लक्ष्मण देश पांडे, जिनका जन्म जो है वो 8 नवंबर 1919 में हुआ था। तो महाराष्ट्र के बारे में भी आगे देखने वाले हैं। 9 नवंबर की बात करें तो लीगल सर्विस डे मनाया जाता है। 9 नवंबर 1995 को legal service authority act, LSA act जो हमारा है 1987, वो एनफोर्स्ड हुआ 9 नवंबर 1995 को। देखिए, लीगल सर्विस एक्ट लाने के पीछे एक उद्देश्य यही रहा कि हमारे समाज में जितने भी तबके के लोग हैं, समाज में कोने-कोने तक सभी लोगों को जो है वो न्याय मिले। कोई भी इंसान अपनी इकोनॉमिक कंडीशन की वजह से और भी किसी भी फिजिकल कंडीशन की वजह से जो है वो न्याय से वंचित ना हो, और इसीलिए लीगल सर्विस एक्ट हमारे यहाँ पे लाया गया, ठीक है, जिसका फॉर्मेशन मतलब जो एनफोर्समेंट कब हुआ, नाइन्थ ऑफ नवंबर 1995 को, ठीक है। इसके अलावा बीसवां फाउंडेशन डे मनाया गया उत्तराखंड का 2020 में। उत्तराखंड जो है वो जिसका फॉर्मेशन नाइन्थ ऑफ नाइन्थ नवंबर 2000 को हुआ, यूपी में से अलग हुआ, उत्तर प्रदेश में से 2000 तक यूपी का एक पार्ट हुआ करता था। 1994 में एक मास मूवमेंट हुआ उत्तराखंड को अलग स्टेट बनाने के लिए और 9 नवंबर 2000 को अलग स्टेट बनाया गया। 2000 में पहले उसका नाम था उत्तरांचल और 2007 तक उत्तरांचल नाम रहा। 2007 से उसका नाम जो है वो उत्तरांचल से बदलकर अभी उत्तराखंड हो चुका है। मैडम क्यूरी के बारे में बात करने वाले हैं, जिनका जन्म जो है वो सेवन्थ ऑफ नवंबर 1967 को हुआ, रशिया में हुआ, वॉर्सो में। उनका ओरिजिनल नाम बहुत ही खतरनाक है, याद रखने की ज़रूरत भी नहीं है हमें, तो बस मैरी क्यूरी उनका नाम याद रखना है। जिनका मृत्यु फोर्थ ऑफ जुलाई 1934 को हुआ फ्रांस में। फर्स्ट ऐसी वुमन थी नोबेल प्राइज़ विजेता, फर्स्ट वुमन मैरी क्यूरी रही। इसके अलावा वर्ल्ड के ऐसे फर्स्ट पर्सन और फर्स्ट ऐसी वुमन यानी फर्स्ट महिला जिनको दो दो कैटेगरी में, फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों में, दोनों फील्ड में जो है उनको अवार्ड मिला। देखिए, only person to win Nobel Prize in two scientific fields, physics and chemistry, दोनों में मिला, फिजिक्स और केमिस्ट्री में। और ऐसे वर्ल्ड के पहले पर्सन है और पहली महिला भी मैडम क्यूरी ही है, ठीक है। और फर्स्ट ऐसी वुमन रही जो यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस में प्रोफेसर बनी 1906 को। 1895 को आ, उनके मैरिज हुए, फ्रेंच एक फिजिसिस्ट थे पेरी क्यूरी करके, उनके साथ उनके मैरिज हुए। और 1993 में तीन लोग, एक पेरी क्यूरी इनके हस्बैंड, एक मैरी क्यूरी और तीसरे जो पर्सन थे वो थे हेनरी बेक्वेरल। इन तीनों को जो है वो केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज़ दिया गया। जो रेडियो एक्टिविटी टर्म है वो इन तीनों ने ही जो है वो कॉइन करी थी, इन्होंने इन तीनों ने ही जो उस पर रिसर्च किया था, इसीलिए तीनों को नाइनटीन उन्नीस सौ तीन में फिजिक्स का जो है वो नोबेल प्राइज़ दिया गया। Pierre Curie, Marie Curie, madam Curie और तीसरे जो है वो हेनरी बेक्वेरल। इसके बाद 1906 में पेरी क्यूरी का डेथ हो गया और 1911 में फिर से केमिस्ट्री में जो है वो मैडम क्यूरी को फिर से नोबेल प्राइज़ मिला। किसके लिए? पोलोनियम और रेडियम की डिस्कवरी करने के लिए, ठीक है। महाराष्ट्र की बात करने वाले हैं जिसका फॉर्मेशन फर्स्ट ऑफ मई 1960 को हुआ। महाराष्ट्र के साथ और एक स्टेट बना वो है गुजरात, दोनों का फॉर्मेशन साथ में हुआ। चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे हैं, गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी है जो अभी गोवा का भी गवर्नर का एक्सटर्नल चार्ज देख रहे हैं। 36 डिस्ट्रिक्ट है, मुंबई कैपिटल है, नागपुर को विंटर कैपिटल माना जाता है। 48 लोकसभा, 19 राज्यसभा, 288 विधानसभा और 78 लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि विधान परिषद की सीटें हैं। प्राइड ऑफ इंडिया झरूल उसका स्टेट फ्लावर है महाराष्ट्र का। स्टेट का tree mango, yellow footed green pigeon state का बर्ड है, इंडियन जायंट स्क्विरल स्टेट का एनिमल है। कहाँ पे है महाराष्ट्र? देखिए ये रहा आपका महाराष्ट्र। किसके साथ बॉर्डर टच होती है? गुजरात है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटका और गोवा, और इस साइड है अरेबियन सी, ठीक है। नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें, चंदोली नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है, Gugamal, Navegaon, Sanjay Gandhi Borivali national park, Tadoba tiger reserve भी है, Pench national park and tiger reserve, Pench जो है वो एमपी और महाराष्ट्र दोनों के साथ उसकी बॉर्डर टच होती है, इसलिए दोनों में काउंट होता है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड इंपॉर्टेंट है, जायकवाड़ी इंपॉर्टेंट है, कोयना इंपॉर्टेंट है, लोनार इंपॉर्टेंट है, Melghat tiger reserve, Navegaon tiger reserve important है, Pengaon Penganga wild life sanctuary important है। इसके अलावा सह्याद्री और बोर दोनों टाइगर रिजर्व इंपॉर्टेंट है। इतनी चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। फिर से फेस्टिवल्स ऑफ महाराष्ट्र, गुड़ी पड़वा है, Pola, Narali Purnima, Ganesh Chaturthi most important, Banganga festival, elephant और इलोरा फेस्टिवल और आषाढ़ी एकादशी। डांसेस ऑफ महाराष्ट्र की बात करें तो लवानी, तमाशा, कोली, पोवाडास और धनगरी गाजा। उत्तराखंड की बात करें, नाइन्थ ऑफ नवंबर 2000 को यूपी में से अलग स्टेट बना उत्तराखंड। कैपिटल देहरादून है, विंटर कैपिटल है और गैरसैन समर कैपिटल है। 2019 में ही अनाउंसमेंट हुआ कि अब से जो है वो गैरसैन उत्तराखंड का समर कैपिटल होगा। चीफ मिनिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत है, गवर्नर बेबी रानी मौर्य। तेरह तेरह डिस्ट्रिक्ट है, पाँच लोकसभा की सीट, तीन राज्यसभा की सीट, सत्रह जो है वो लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा की सीट है वहाँ पे। स्टेट का फ्लावर मोस्ट इंपॉर्टेंट है ब्रह्म कमल।
बुरांस स्टेट का ट्री है, हिमालयन मोनल स्टेट का बर्ड है और स्टेट का एनिमल अल्पाइन मस्क डियर है। कहाँ पे उत्तराखंड? देखिए यहाँ पे मैं एरो कर रहा हूँ, यहाँ पे आपका उत्तराखंड इंटरनेशनल बॉर्डर चाइना से टच होती है, नेपाल से टच होती है। नेशनल बॉर्डर्स की बात करें तो यूपी, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश, इन तीन राज्यों के साथ नेशनल बॉर्डर टच होती है। National park and wild life sanctuary के लिए उत्तराखंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Gangotri national park, Govind Pashu Vihar, Jim Corbett national park जो इंडिया का सबसे पुराना नेशनल पार्क है 1936 में जिसका फॉर्मेशन हुआ था, साथ में टाइगर रिजर्व भी है। Nanda Devi national park, Rajaji national park and tiger reserve, valley of flowers national park है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो नंदौर इंपॉर्टेंट है, गोविंद पशु विहार इंपॉर्टेंट है, केदारनाथ, मसूरी ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अफेयर्स और फेस्टिवल के बारे में बात करें तो माघ मेला, उत्तरायणी मेला, गंगा दशहरा, कुंभ मेला हरिद्वार में मोस्ट इंपॉर्टेंट, इंटरनेशनल योग वीक। इसके अलावा डांसेस की बात करें तो गढ़वाली, कुमायूनी, कजारी, झोरा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, झोरा, रासलीला और छपेली भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, टेंथ ऑफ नवंबर की बात करने वाले हैं तो world science day for peace and development 2020 की थीम क्या थी? Science for science for and with society in dealing with the global pandemic. UNESCO के द्वारा 2001 में अनाउंसमेंट हुआ कि 10 नवंबर को जो है वो science day for peace and development मनाया जाएगा और 2002 में पहली बार ये दिन मनाया गया। 11 नवंबर की बात करें तो नेशनल एजुकेशन डे मनाया जाता है। बर्थ एनिवर्सरी है हमारे भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी की, जिनको भारत रत्न से 1992 में सम्मानित किया गया। इनके बारे में आगे देखने वाले हैं। ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को वर्ल्ड न्यूमोनिया डे मनाया जाता है और दूसरा है पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे। क्यों? क्योंकि 12 नवंबर 1947 को महात्मा गांधी जी ने ऑल इंडिया रेडियो हमारा दिल्ली का स्टेशन है वहाँ उसकी मुलाकात ली थी। इसके अलावा राजस्थान में चाइल्ड राइट्स वीक मनाया जाता है, बाल अधिकार दिन 14 से लेकर ट्वेंटी नवंबर तक। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यूनेस्को के बारे में बात करें तो United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसका फॉर्मेशन सिक्सटीन ऑफ नवंबर 1945 को हुआ, हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है, डायरेक्टर जनरल अभी ऑड्रे ओजले है और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है UN ECOSOC, economic and social council. All India Radio के बारे में बात करें तो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, फॉर्मेशन ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई 1927 को हुआ, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, चेयरमैन अभी ए सूर्यप्रकाश करके है, सीईओ शशि शेखर वेम्पति है, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन प्रसार भारती है। जो भी ये शशि शेखर वेम्पति है वो प्रसार भारती के भी सीईओ है। ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के बारे में बात करें तो हमारे फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर है 1947 से लेकर 1958 तक, जिनका जन्म इलेवेंथ ऑफ नवंबर 1888 को मक्का मदीना जो है सऊदी अरेबिया में उनका जन्म हुआ और इनकी मृत्यु दिल्ली में ट्वेंटी सेकंड ऑफ फरवरी 1958 में हुई। जब 12 साल की उम्र के थे तभी उन्होंने अपना फर्स्ट मंथली मैगजीन लिसन उस सिदक स्टार्ट कर दिया था। देखिए 12 साल की उम्र यानी अपने आप में बड़ी बात होती है कि इस एज में एक मैगजीन स्टार्ट करना, मंथली मैगजीन स्टार्ट करना, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है। नाइनटीन ट्वेंटी थ्री का दिल्ली का स्पेशल सेशन रहा किसका? इंडियन नेशनल कांग्रेस का जब स्पेशल सेशन दिल्ली का हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में, तब वो उस सेशन के प्रेसिडेंट बने जो आईएनसी के इतिहास के सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने जब उनकी एज थी 35। याद रखना ये बहुत एग्जाम में पूछा गया है कि आईएनसी के अब ते, अब तक जो है वो कौन से पर्सन जो प्रेसिडेंट रहे वो यंगेस्ट प्रेसिडेंट थे, तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। 1923 का सेशन, दिल्ली का स्पेशल सेशन, ठीक है। मोहम्मद अली जिन्ना से उनकी नहीं बनती थी और मोहम्मद अली जिन्ना उनको जो है वो कांग्रेस शो बॉय के नाम से पुकारते थे। इसके अलावा उनको जो फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर बनाया गया, जो भी हमारा यूजीसी है, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन एक्ट 1956 जो है वो, ये और Indian Institute of Technology IIT, इन दोनों को स्टार्ट करने के पीछे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का ही सबसे बड़ा हाथ रहा। उनकी बर्थ एनिवर्सरी हम नेशनल एजुकेशन डे के तौर पे मनाते हैं और भारत रत्न से उनको 1992 में सम्मानित किया गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं न्यूमोनिया के बारे में बात करेंगे तो देखिए न्यूमोनिया जो है वो लंग्स का एक डिसीज़ है, बैक्टीरिया से, वायरस से और फंजाई तीनों से होता है। बैक्टीरिया से निमोनिया अगर होता है तो वो किससे होता है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी करके जो एक बैक्टीरिया होता है उससे होता है। वायरल न्यूमोनिया जो इन्फ्लुएंजा वायरस है उससे होता है, और माइकोप्लाज्मा न्यूमोनिया, माइकोप्लाज्मा न्यूमोनी करके एक जो माइकोप्लाज्मा है उससे होता है। और अदर टाइप का एक न्यूमोनिया है जिसमें एजेंट्स लाइक फंजाई करके, फंजाई से जो है वो ये न्यूमोनिया होता है। न्यूमोनिया जनरली जो है वो पाँच साल या उससे कम, उससे कम उम्र, उम्र के जो बच्चे होते हैं उनको, और 65 और उससे ज़्यादा एज के जो पर्सन होते हैं, एजेड होते हैं, उनको जनरली न्यूमोनिया होता है। लंग्स का डिसीज़ है। देखिए हमारे लंग्स का काम क्या है वो थोड़ा एक समझ लेते हैं। हमारी बॉडी को चाहिए ऑक्सीजन, हम बाहर से लेते हैं ऑक्सीजन, बाहर से जो ऑक्सीजन लेते हैं वो जाता है किसके पास, लंग्स के पास। अभी ये लंग्स क्या करेंगे, लंग्स जो है वो ये ऑक्सीजन हमारे सेल तक पहुंचाएंगे। कहाँ पे पहुंचाएंगे, हमारे सेल तक पहुंचाएंगे। और हमारे जो सेल है वो इस O2 का यूज़ करके जो है वो एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, वो एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं और साथ में जो है वो CO2 का एमिशन करते हैं। साथ में इस एनर्जी जब प्रोड्यूस होती है तो साथ में C O T कर, सी ओ टू जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो भी, उसका भी उत्सर्जन होता है। अभी बॉडी में इसको तो रख नहीं सकते, तो अभी सेल क्या करेंगे, सेल इस सी ओ टू को फिर से जो भेज देते हैं वो लंग्स के पास भेज देते हैं और लंग्स जो है वो सी ओ टू को बाहर भेज देते हैं, ठीक है। हमारी जो श्वसन प्रक्रिया होती है उसमें हम ओ टू जो है वो अंदर लेते हैं और जब हमारे, हम अपनी श्वसन को बाहर छोड़ते हैं तब सी ओ टू जो है वो हम इसको बाहर छोड़ते हैं। तो ये एक पूरा प्रोसेस होता है जिसमें लंग्स का काम क्या है, ओ टू सी ओ टू का विनिमय करना। अभी ये है आपके नॉर्मल लंग्स, ये है आपके नॉर्मल लंग्स और ये है आपके न्यूमोनिया वाले लंग्स, जहाँ पे आपके जो न्यूमोनिया के बैक्टीरिया, वायरस या माइकोप्लाज्मा या कोई भी फंजाई है जो यहाँ पे आपके लंग्स में ऐसे जो है वो जम जाता है, जिसकी वजह से ये ओ टू सी ओ टू का विनिमय ठीक से नहीं हो पाता है और आपके श्वसन में, श्वास लेने में आपको जो है वो दिक्कत आती है। तो ये हमने समझा न्यूमोनिया के बारे में। चलिए राजस्थान के बारे में देख लें तो फॉर्मेशन थर्टी ऑफ मार्च 1949 को हुआ। कैपिटल जयपुर है, अशोक गहलोत अभी चीफ मिनिस्टर है, गवर्नर कालराज मिश्रा है। तैंतीस डिस्ट्रिक्ट, पच्चीस लोकसभा, दस राज्यसभा की सीट, लेजिस्लेटिव असेंबली की 200 सीट है। स्टेट का फ्लावर रोहिडा है, स्टेट का ट्री खेजरी है, स्टेट बर्ड इंडियन बस्टर्ड है और स्टेट का एनिमल चिंकारा है। राजस्थान की बात करें, देखिए यहाँ पे आपका राजस्थान इंटरनेशनल बॉर्डर पाकिस्तान से टच होती है। नेशनल बॉर्डर की बात करें तो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात।
National park and wild life sanctuary के बारे में बात करें, सरिस्का नेशनल पार्क है, Ranthambore national park and tiger reserve है, मुकुंदरा हिल्स जिसका दूसरा नाम दर्रा भी है, desert national park, Keoladeo Ghana national park most important है, याद रखिएगा। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो आ, सबसे ज़रूरी है वही हम देखेंगे। जवाहर सागर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके अलावा कुंभलगढ़, माउंट आबू, ये तो हम नाम से ही कर लेंगे कि भाई राजस्थान में है। इसके अलावा national Chambal wild life sanctuary important है। इसके अलावा यहाँ पे सवाई माधोपुर, सवाई मानसिंह भी इंपॉर्टेंट है। तल छप्पर इंपॉर्टेंट है, पूछा गया एग्जाम में, और वन विहार, ठीक है। फेयर्स एंड फेस्टिवल्स के बारे में बात करें तो डेजर्ट फेस्टिवल मनाया जाता है, बीकानेर केमर फेस्टिवल इंपॉर्टेंट है, नागौर फेस्टिवल इंपॉर्टेंट है, पुष्कर इंपॉर्टेंट है, एलिफेंट फेस्टिवल, मेवाड़ फेस्टिवल है। माउंट आबू में दो फेस्टिवल मनाए जाते हैं, विंटर और समर फेस्टिवल। गंगौर फेस्टिवल है, ये भी इंपॉर्टेंट है, उस फेस्टिवल, मारवाड़ फेस्टिवल और अश्वपूजन। इसके अलावा डांसेस की बात करें तो Ghoomar dance most important, Chakri, Gangaur important, Gangaur dance जो है वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, झूलन लीला, झुमा, सुईजीनी, गप्पल और कालबेलिया, ठीक है। थर्टीन ऑफ नवंबर की बात करें तो इंटरनेशनल आयुर्वेदा डे और नेशनल आयुर्वेदा डे दोनों यहाँ पे मनाए जाते हैं। इस बार जो है वो एक कोइंसिडेंस हुआ है कि दोनों आयुर्वेदा डे यानी इंटरनेशनल और नेशनल दोनों एक ही दिन आए थर्टीन ऑफ नवंबर को। पहले इंटरनेशनल के बारे में बात करेंगे तो इस बार जो है 2020 में फिफ्थ इंटरनेशनल आयुर्वेदा डे मनाया गया हमारी मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा। आयुष मिनिस्ट्री का नाम क्या है पूरा? Ayurveda, yoga, naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy, याद रखिएगा। इसके अलावा हमारा जो नेशनल आयुर्वेदा डे है वो एक्चुअल में धन्वंतरी जयंती यानी धनतेरस जो होता है हमारा दिवाली के साथ में, सो उस दिन मनाया जाता है। लेकिन इस बार थर्टीन ऑफ नवंबर को जो वो धनतेरस था और इसीलिए हमारा इंटरनेशनल और नेशनल आयुर्वेदा डे दोनों साथ में मनाया गया। इसके अलावा थर्टीन ऑफ नवंबर को वर्ल्ड काइंडनेस डे मनाया गया, जो 1998 में वर्ल्ड काइंडनेस मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, इसीलिए थर्टीन ऑफ नवंबर को 1998 में वर्ल्ड काइंडनेस मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, इसीलिए वर्ल्ड काइंडनेस डे को मनाया जाता है। 2020 की थीम क्या है? Kindness the world we make, inspire kindness, ठीक है। फोर्टीन ऑफ नवंबर की बात करें तो चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है, बर्थ एनिवर्सरी हमारे भारत के पहले वड़ाप्रधान जवाहरलाल नेहरू जी की, इनके बारे में बात करेंगे आगे। वर्ल्ड डायबिटीज़ डे मनाया जाता है, 2020 की theme the nurse and diabetes. Fifteen of November की बात करें तो झारखंड का फाउंडेशन डे है। झारखंड को द लैंड ऑफ फॉरेस्ट भी कहा जाता है, जंगल की भूमि भी कहा जाता है, जिसका फॉर्मेशन फिफ्टीन ऑफ नवंबर 2000 में हुआ, बिहार से अलग हुआ। और ये बर्थ एनिवर्सरी है बिरसा मुंडा की, जो बहुत बड़े क्रांतिकारी रहे बिहार के, ठीक है। बिहार मतलब बहुत बड़े क्रांतिकारी रहे तब जब बिहार और झारखंड दोनों एक थे, अभी तो वो झारखंड में ही फॉल करता है, इसीलिए बर्थ एनिवर्सरी जो बिरसा मुंडा की है फिफ्टींथ ऑफ नवंबर, जिनका बर्थ वहाँ पे फिफ्टींथ ऑफ नवंबर में झारखंड, अभी के झारखंड झारखंड के एरिया में हुआ था, इसीलिए झारखंड का फॉर्मेशन डे पंद्रह नवंबर को मनाया जाता है। World day of remembrance of road traffic victim, जो भी रोड ट्रैफिक होता है उसके जो विक्टिम्स है उनका दिन मनाया जाता है पंद्रह नवंबर को। 2020 का थीम है फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स, जो भी एक्सीडेंट होता है रोड पे, तो उसके जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर पर्सन होते हैं जो मदद करते हैं उनको याद किया गया है 2020 की थीम में। एक British road crash victim charity करके था रोड पीस, उनके द्वारा इस दिन को स्टार्ट किया गया है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की बात करेंगे तो फोर्टीन ऑफ नवंबर को 1989 को इलाहाबाद, अभी जो प्रयागराज है वहाँ पे उनका जन्म हुआ। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ मई 1964 में उनकी डेथ हुई और uh, 1947 से लेके 1964 तक जो है वो भारत के वड़ा प्रधान रहे, जो सबसे लॉन्ग टाइम तक पीएम रहने वाले पहले व्यक्ति थे। इनका रेस्टिंग पीस यानी समाधि स्थल है उसको शांतिवन के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले आ, इंडिया के इंडिपेंडेंस में सबसे पहले 1920 में आ, उन्होंने अपना योगदान दिया, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चला था, वहीं से उन्होंने जो है वो हमारे इंडिपेंडेंस में आए, उनके कदम पड़े। इसके बाद जो है वो फर्स्ट टाइम वो जब जेल में भी गए थे 1920 में। इसके अलावा जब 1922 में चौरी चौरा जो है वो हत्याकांड हुआ था, वहाँ पे चौरी चौरा एक एक्सीडेंट हुआ था। कैसे देखिए, 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट हुआ गांधी जी के द्वारा। इसके बाद fourth of February fourth of February 1922 को क्या हुआ, चौरी चौरा करके एक जगह थी यूपी में, गोरखपुर में है, वहाँ पे लोग जो है वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के लिए प्रोटेस्ट कर रहे थे, वहाँ पे आंदोलन कर रहे थे और अचानक से जो पुलिस का एक झुंड आया, वहाँ पे पुलिस की एक टीम आई जिन्होंने लोगों के ऊपर जो है वो गोलीबारी करी। इसके बाद लोग भड़के और लोगों ने क्या किया, सभी पुलिस वालों को उनके पुलिस स्टेशन में ही बंद कर दिया और पूरी पूरे पुलिस स्टेशन को ही आग लगा दी, जिसकी वजह से आई थिंक टोटल 20 से 25 जितने पुलिस ऑफिसर थे उनकी मृत्यु हो गई। अभी ये हिंसा का जो एक्सीडेंट हुआ, इंसिडेंट हुआ, इसकी वजह से गांधी जी को बहुत ही जो है वो गांधी जी को बहुत ही लगा ये इंसिडेंट कि भाई अभी जो पब्लिक है वो नॉन मतलब जो नॉन वायलेंस है, अहिंसा है, अहिंसा के लिए अभी हमारी पब्लिक रेडी नहीं है, वो तो अभी हिंसा में ही मान रही है, इसलिए हमें नॉन कॉपरेशन मूवमेंट करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। इसलिए गांधी जी ने जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1920 में स्टार्ट किया था, वो चौरी चौरा जब इंसिडेंट हुआ 1922 में, उसके बाद से उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस खींच लिया। इसकी वजह से आईएनसी के और जो अग्रणी नेता थे जैसे कि सी आर दास थे, मोतीलाल नेहरू जो जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास, वो उनसे खफा थे गांधी जी से कि भाई हमें ऐसे आंदोलन कोई भी वापस लेने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे हिंसा के छोटे मोटे केसेस तो होते रहते हैं। लेकिन फिर भी गांधी जी नहीं माने, उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस लिया और मोतीलाल नेहरू और सी आर दास दोनों ने आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस को छोड़कर अपनी नई एक पार्टी स्वराज पार्टी करके जो है वो जिसका फॉर्मेशन किया। सो हमेशा ऑब्वियसली लगेगा कि अगर मोतीलाल नेहरू ने कोई नई पार्टी शुरू करी है तो उनके बेटे जवाहरलाल नेहरू भी उसी उन्हीं को ज्वाइन करेंगे, लेकिन नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। जवाहरलाल नेहरू जी थे वो आईएनसी के साथ यानी गांधी जी के साथ ही बने रहे। ठीक है, सबसे पहले जनरल सेक्रेटरी बने ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के सितंबर 1923 में। इसके अलावा 1929 का लाहौर का जो अधिवेशन हुआ था, लाहौर का सेशन हुआ था आईएनसी का, रावी रिवर के पास जो लाहौर का अधिवेशन हुआ था, जहाँ पे हमने पूर्ण स्वराज की मांग करी थी। किसकी? पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज की मांगनी करी थी सबसे पहली बार।
बोला था कि अभी हमें जो है वो पूर्ण स्वराज चाहिए, हमारा देश चाहिए, कोई भी डोमिनियन स्टेट नहीं चाहिए, अभी हमारे देश में जो है वो हमारा ही शासन चलेगा, कोई भी ब्रिटिश का शासन नहीं चला, नहीं चलेगा। और इसके लिए उन्होंने 1929 में घोषित किया था कि भाई ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी 1930 को जो है वो हमें इंडिपेंडेंस मिल जाएगी। ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी 1930 को हमें जो है वो इंडिपेंडेंस मिल जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, आ, हमें इंडिपेंडेंस मिलते मिलते 1947 हो गया। लेकिन हमारे दिमाग में ये डेट थी ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी, इसीलिए हमने जो है वो हमारा Republic Day twenty six of January को चुना है। ठीक है, इसके अलावा उन्होंने नॉन अलाइन मूवमेंट के भी जो है वो अग्रणी नेता रहे, अग्रणी लीडर रहे। अभी ये नॉन अलाइन मूवमेंट क्या है, देखिए जब आ, हमारा देश आज़ाद हुआ यानी 1947 में, तो जस्ट 1945 में जो सेकंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ था, ठीक है, सेकंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ था, 39 से 45 तक सेकंड वर्ल्ड वॉर चला। तो ये सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद पूरा जो विश्व है वो दो, दो गुट में बढ़ गया था। एक था आपका यूएसए और दूसरा था सामने रशिया। एक था यूएसए, दूसरा था रशिया। कुछ कुछ देश जो यूएसए को सपोर्ट करते थे उनकी एक टीम थी, और कुछ कुछ देश रशिया को सपोर्ट करते थे उनकी एक टीम थी। अभी हमारा देश 1947 में जो है वो इंडिपेंडेंट हुआ, तो ऑब्वियसली बात है हमारे ऊपर भी प्रेशर रहा होगा कि हम यूएसए को ज्वाइन करेंगे कि रशिया को ज्वाइन करेंगे, क्योंकि दोनों के बीच में कोल्ड वॉर, कोल्ड वॉर जो है वो चल रहा है। लेकिन नेहरू जी ने बीच का रास्ता निकाला कि भाई हम जो है वो अभी आज़ाद हुए हैं, अभी हमारा काम हमारी पब्लिक को जो है वो स्वाधीन बनाना है, हमारे देश का डेवलपमेंट करना है, दूसरे देशों के सामने हमारा देश खड़ा हो सके उस पोजीशन पे उसको ले जाना है, उसका डेवलपमेंट करना है। तो हम अभी जो है वो ये कोई भी जो एक ये एक वॉर चल रहा था, कोल्ड वॉर चल रहा था, उसमें किसी हमारे देश को धकेलना बिल्कुल भी नहीं है, और हम इसमें पड़ेंगे भी नहीं, ना हम यूएसए को ज्वाइन करेंगे ना हम रशिया को ज्वाइन करेंगे। तो इसीलिए ऐसे टोटल 120 कंट्रीज़ को जो है वो ऐसे टोटल 120 कंट्रीज़ थे जो नॉन अलाइन मूवमेंट का पार्ट बने, और यही 120 कंट्रीज़ नॉन अलाइन मूवमेंट जिनको कहा जाता है कि ये 120 कंट्रीज़ किसी भी ना यूएसए को ज्वाइन करेंगे ना रशिया को ज्वाइन करेंगे। और इसका जो फॉर्मेशन है वो 1961 में बेलग्रेड में साइन हुआ, जब युगोस्लाविया के प्रेसिडेंट थे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम के पंडित जवाहरलाल नेहरू, इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे गमाल अब्दुल नसीर करके, और युगोस्लाविया के प्रेसिडेंट जोसिप ब्रोज टीटो करके थे। सो ऐसे कुछ नेताओं ने नॉन अलाइन मूवमेंट की शुरुआत करी। ठीक है, वो कुछ बुक्स और आ, उनके वर्क्स भी रहे जिनके ऑथर रहे, लाइक डिस्कवरी ऑफ इंडिया है, ग्लिम्स ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, इसके अलावा उनकी खुद की bio autobiography towards the freedom, ये भी पंडित जवाहरलाल नेहरू की कुछ बुक्स और वर्क्स हैं। इसके अलावा टोटल उन्होंने थर्टी लेटर्स लिखे थे आ, अपनी जो बेटी थी इंदिरा गांधी जी, जो बाद में जाके भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी, जब वो इंदिरा गांधी जी दस साल की थी और मसूरी में पढ़ रही थी, तब उन्होंने कुछ लेटर्स लिखे थे इंदिरा गांधी जी को, जो बाद में पब्लिश करे गए, letters from father to his daughter के नाम से पूरे उसका पब्लिकेशन हुआ और ये पब्लिश करे गए। नाइनटीन फिफ्टी फाइव में इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो भारत रत्न है उससे उनको सम्मानित किया गया।
ठीक है, डायबिटीज़ के बारे में बात करेंगे तो फोर्टीन ऑफ नवंबर को डायबिटीज़ डे मनाया जाता है, जो सर फ्रेडरिक बेंटिंग करके थे, जिन्होंने इंसुलिन जो है वो उसकी डिस्कवरी करी थी। इसीलिए किसके साथ में मिलकर, चार्ल्स बेस्ट के साथ में मिलकर 1922 में, फोर्टीन ऑफ नवंबर 1922 में फ्रेडरिक बेंटिंग और चार्ल्स बेस्ट करके थे, जिन्होंने इंसुलिन की खोज करी थी। इसीलिए डायबिटीज़ डी इनके डे पे इनके जो है वो फोर्टीन ऑफ नवंबर को 1922 को मनाया जाता है। देखिए अभी इंसुलिन क्या होता है, समझिए डायबिटीज़ क्यों होता है। देखिए हमारी बॉडी में होता है इंसुलिन, जो कहाँ से सिक्रीट होता है, पेनक्रियास। पेनक्रियास से जो है पेनक्रियास इंसुलिन को जो है वो सिक्रीट करता है। अभी इंसुलिन का काम क्या है कि हम जो भी खा रहे हैं उसमें हमें मिलता है हमारी बॉडी को ग्लूकोज। हमारी बॉडी को क्या मिलता है, ग्लूकोज, यानी C six H twelve O six हमें पढ़ा हुआ है, ठीक है, C six H twelve O six इसको ग्लूकोज कहते हैं। हम जो भी खाना खाते हैं उसमें ग्लूकोज होता है। तो इंसुलिन का काम ये है कि ये ग्लूकोज को हमारी बॉडी में जब वो जाता है ये ग्लूकोज, तो उसको एनर्जी में इसका कन्वर्जन करना, इस ग्लूकोज का एनर्जी में कन्वर्जन करना, ये काम है इंसुलिन का। और इंसुलिन कौन निकालता है, पेनक्रियाज, जो है उसका सिक्रीशन करता है। अभी डायबिटीज़ क्या है कि बॉडी में शुगर का जो मात्रा है वो बढ़ जाना, यानी ग्लूकोज का प्रमाण जो है वो बॉडी में बढ़ जाना। अभी ये क्यों होता है, क्यों बढ़ जाता है, क्योंकि हमारी बॉडी इस ग्लूकोज को एनर्जी में कन्वर्ट नहीं कर पाती है, इसीलिए हमारी बॉडी में ग्लूकोज बढ़ा रहता है, बढ़ता जाता है, शुगर बढ़ता जाता है और हमें डायबिटीज़ होता है। ठीक है, तो ये यही कॉज है डायबिटीज़ होने का। अभी डायबिटीज़ के दो टाइप भी इसी प्रकार से हैं। पहला टाइप कैसा है, जिसको जुवेनाइल डायबिटीज़ भी कहा जाता है, एक नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ है, यानी किसी से किसी को छूने से या ब्लड से ऐसे कभी डायबिटीज़ नहीं होता है। ठीक है, जुवेनाइल डायबिटीज़ पहली टाइप का डायबिटीज़ क्या है, जब हमारा बॉडी इंसुलिन ही नहीं बना पाता है, हमारा बॉडी इंसुलिन ही नहीं बना पाता है, तभी जो है वो डायबिटीज़ होता है। अगर इंसुलिन नहीं बनेगा तो हमारी बॉडी में ग्लूकोज का जो एनर्जी में कन्वर्जन नहीं होगा और हमारी बॉडी में जो हम भी ग्लूकोज लेते रहते हैं वो बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा और शुगर बढ़ेगा और डायबिटीज़ होगा। ये जनरली फोर्टीन टू सिक्सटीन एज के जो चिल्ड्रन होते हैं उसमें जुवेनाइल डायबिटीज़ होता है। ठीक है, इसके अलावा दूसरा जो डायबिटीज़ है, दूसरे में क्या होता है कि इंसुलिन तो बनता है, इंसुलिन तो बनता है, लेकिन इस इंसुलिन का हमारे जो सेल है वो ठीक तरीके से उसका यूज़ नहीं कर, कर पाते हैं, जिसकी वजह से हमारे बॉडी में ग्लूकोज का जो है वो मात्रा बढ़ जाता है। और जितनी भी पॉपुलेशन है 45 और इसके अप एज वाली, उन सभी में ये टाइप टू टाइप का जो टाइप टू जो डायबिटीज़ है वो ज़्यादा देखने को मिलता है। यानी इंसुलिन तो बनता है लेकिन इंसुलिन का हमारे सेल यूज़ नहीं कर पाते हैं एनर्जी बनाने के लिए। ठीक है, जो ये दूसरे टाइप का डायबिटीज़ है वो कॉमनली पाया जाता है ओबेसिटी के साथ। जब पेट किसी का ज़्यादा होता है, हमारा बॉडी ज़्यादा होता है, तभी ये जनरली प्रॉब्लम होता है कि इंसुलिन का यूज़ नहीं हो पा रहा है एनर्जी बनाने के लिए और ये टाइप टू डायबिटीज़ होता है। इसके अलावा एक गेस्टेशनल डायबिटीज़ भी होता है, जो प्रेगनेंसी के दौरान जो वुमेन होती है उनको ये डायबिटीज़ उनमें देखने को मिलता है जनरली। इसके अलावा डायबिटीज़ कहाँ कहाँ पे हमें इफेक्ट करता है, हमारी किडनी, हार्ट है, ब्लड वेसल है, नर्वस सिस्टम है हमारा। इसके अलावा हमारी आइस, रेटिना है, वहाँ पे इसका इफेक्ट होता है। जनरली इसके कॉज क्या है डायबिटीज़ होने के, अनहेल्दी डाइट, बाहर का कुछ भी खाना, ज़्यादा ग्लूकोज वाला खाना खाना, अनहेल्दी डाइट खाना, फिजिकल एक्टिविटी ना करना, फिजिकल एक्टिविटी नहीं होगी तो हमारे बॉडी में जो है वो ग्लूकोज एनर्जी में कन्वर्ट नहीं होगा और जो है वो डायबिटीज़ होगी। इसके अलावा harmful use of alcohol, alcohol का यूज़ करना, ओवरवेट, ओबेसिटी है और टोबैको तो है ही, ठीक है। चलिए झारखंड के बारे में बात करेंगे। फॉर्मेशन फिफ्टींथ ऑफ नवंबर 2000 को हुआ, कैपिटल रांची है, बिहार से अलग हुआ झारखंड, ठीक है। चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन है, गवर्नर द्रौपदी मुर्मू है, 24 डिस्ट्रिक्ट, 14 लोकसभा की सीट, 6 राज्यसभा की सीट और, अ, 81 जो है वो लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट है। स्टेट का फ्लावर पलाश है, स्टेट का ट्री साल है, स्टेट बर्ड एशियन कोयल है और स्टेट का एनिमल एशियन एलिफेंट है। झारखंड की बात करें, कहाँ पे झारखंड? देखिए ये रहा आपका झारखंड। किससे बॉर्डर टच होती है? सबसे पहले यूपी, इसके ऊपर बिहार, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा और छत्तीसगढ़, ठीक है। चलिए नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में बात करें तो एक ही नेशनल पार्क है, याद रखना है, बेतला नेशनल पार्क। इसके अलावा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें, गौतम बुद्ध इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा कोडरमा इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा पलामू टाइगर रिजर्व है वो भी इंपॉर्टेंट है, और उधवा लेक इंपॉर्टेंट है, और सिंहभूम एलिफेंट रिजर्व है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सिंहभूम एलिफेंट रिजर्व बहुत ही एग्जाम में पूछा गया है। फेस्टिवल्स एंड फेयर्स के बारे में बात करें तो सारहुल करके फेस्टिवल मनाया जाता है, स्प्रिंग सीजन जब होता है वहाँ पे, तब कर्म करके सेलिब्रेट है, जो कर्म के देवता है आ, उनको मनाया जा, उनके नाम पे मनाया जाता है। जावा करके एक फेस्टिवल वहाँ पे मनाया जाता है, जो अनमेरिड गर्ल्स हैं वो सेलिब्रेट करती है। हलपुनिया करके जो है वो जब प्लगिंग की सीजन आती है एग्रीकल्चर में तब मनाया जाता है। भागता परब करके एक फेस्टिवल मनाया जाता है जो बुद्धा बाबा के नाम पे मनाया जाता है। इसके अलावा छऊ डांस वहाँ पे बहुत फेमस है झारखंड में। कुंडा मेला जो प्रतापपुर कुंडरी मेला भी वहाँ का इंपॉर्टेंट है। छत्रा मेला जो दुर्गा पूजा के टाइम पे वहाँ पे ऑर्गेनाइज होता है। लवलॉन्ग मेला इंपॉर्टेंट है, तुतीलावा मेला इंपॉर्टेंट है, बेलगड़ा मेला, कुंडरी मेला, कोलुहा मेला और भाडली मेला, ठीक है। डांस की बात करें तो झुमैर, डोमकाच, लहुआसुआ, फागुआ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पैका और छऊ, ये लास्ट के तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बिरसा मुंडा जी के बारे में बात करेंगे, 15 नवंबर 1875 को इनका जो है वो बर्थ हुआ, जो बहुत बड़े क्रांतिकारी रहे बिहार झारखंड एरिया के। बंगाल प्रेसिडेंसी में उनका बर्थ हुआ। इनका डेथ नाइन्थ ऑफ जून 1900 में हुआ, रांची की जेल में इनका डेथ हुआ। धरती आबा के नाम से प्रचलित है, जिसको जिसका मतलब होता है फादर ऑफ अर्थ। जो बिरसा मुंडा है, उन्होंने उनकी जो ट्राइबल कम्युनिटी थी, ट्राइबल कम्युनिटी को उन्होंने सबको साथ में रखा, सबको इकट्ठा किया और उन्होंने ब्रिटिश के अगेंस्ट में जो है वो अपना मूवमेंट चलाया और अपनी जो ज़मीन थी उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने लैंड के राइट्स थे उसको प्रोटेक्ट करने के लिए सभी ट्राइबल ट्राइबल्स लोगों को इकट्ठा करके बिरसा मुंडा ने आंदोलन चलाया था, जिसका नाम था मुंडा रिबेलियन, जो बिरसा मुंडा के द्वारा उनके नेतृत्व में हुआ। साउथ रांची वाला जो भाग है वहाँ पे हुआ 1899 से लेके 1900 के बीच में, जिसका नाम ये जो मुंडा रिबेलियन हुआ उसका दूसरा नाम है उलगुलन और ग्रेट तुमुल्ट के नाम से भी जाना जाता है ये आंदोलन। थर्ड ऑफ मार्च 19 को जब बिरसा मुंडा और उनके जो वॉरियर्स थे वो एक जगह पे, कहाँ पे, ट्राइबल गुरेलिया आर्मी उनकी जो थी वो झमकोपाई फॉरेस्ट करके थे, चंद्रकाधारपुर, चक्राधारपुर झारखंड में थे। वहाँ पे वो सो रहे थे तो बिरसा मुंडा जो ब्रिटिश आर्मी थी, ब्रिटिश ब्रिटिश पुलिस जो थी, उन्होंने वहीं से उनको गिरफ्तार कर लिया, उनको जेल में रखा और कोलेरा की वजह से जेल में इनका मृत्यु हो गया। हमारे इंडियन पार्लियामेंट का म्यूजियम है, वहाँ पे उनका पोर्ट्रेट रखा हुआ है और ऐसे पहले ट्राइबल लीडर है जिनको ऐसा सम्मान दिया गया है कि हमारे इंडियन पार्लियामेंट के म्यूजियम में उनका पोर्ट्रेट रखा गया है। रांची के एयरपोर्ट का नाम बिरसा मुंडा एयरपोर्ट है, याद रखिएगा। सिक्सटीन ऑफ नवंबर की बात करें तो नेशनल प्रेस डे मनाया जाता है और इंटरनेशनल टॉलरेंस डे भी मनाया जाता है, सहिष्णु दिवस, अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णु दिवस। सेवनटीन ऑफ नवंबर की बात करें तो नेशनल एपिलेप्सी डे मनाया जाता है। एपिलेप्सी क्या है? क्रोनिक ब्रेन डिसऑर्डर है, दिमाग की बीमारी है। जब हमारे दिमाग के जो तंतु होते हैं वो ठीक से काम नहीं करते हैं तभी ये क्रोनिक ब्रेन डिसऑर्डर होता है। जनरली जो चिल्ड्रंस और 65 और अप एज जो वाले पर्सन होते हैं उसमें ये देखने को मिलता है। भूल जाने की बीमारी हो जाती है, कोई याद ना रखने की बीमारी हो जाती है, उसको हम एपिलेप्सी बोलते हैं। एटीन ऑफ नवंबर को नेचुरल नेशनल नेचुरोपैथी डे मनाया जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा एटीन ऑफ नवंबर 2018 को इसका डिक्लेरेशन हुआ। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष यानी Ayurveda, yoga, naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. World COPD, COPD यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, यानी लंग्स के रिलेटेड जो डिसीज़ हैं उसको हम सीओपीडी डिसीज़ बोलते हैं, जो हर साल third of third Wednesday of November को मनाया जाता है। देखिए ये एटीन ऑफ नवंबर याद मत रखिएगा क्योंकि एटीन ऑफ नवंबर ये 2020 के लिए ही है। एक्चुअल में क्या थे, आ, क्या होता है कि जो सीओपीडी डे है वो थर्ड वेनसडे ऑफ नवंबर को मनाया जाता है और इस बार यानी कि पिछले साल 2020 में थर्ड वेनसडे ऑफ नवंबर जो है वो 18 नवंबर को फॉल हुआ, इसीलिए 18 नवंबर को ये दिन मनाया गया। हमको तो ये याद रखना है, third Wednesday of November. 2020 की थीम थी living well with COPD everybody everywhere. GOLD करके एक ऑर्गेनाइजेशन है जो है global initiative for chronic obstructive lung disease, इसके द्वारा इसको आयोजित किया जाता है। नाइनटीन ऑफ नवंबर की बात करेंगे तो 103वीं बर्थ एनिवर्सरी इंदिरा गांधी जी हमारे पहले आ, महिला प्रधानमंत्री रहे, उनकी मनाई गई, जिनका बर्थ नाइनटीन ऑफ नवंबर 1917 को हुआ। देखिए यहाँ पे दो दिन में कंफ्यूजन होता है, नेशनल इंटीग्रेशन डे और नेशनल यूनिटी डे। ठीक है, national integration day Indira Gandhi ji की बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है और जबकि हमारा नेशनल यूनिटी डे वो thirty first of October Sardar Vallabh Bhai Patel की बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है। तो याद रखिएगा, आप, आपको इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। National integration day Indira Gandhi, I I याद रख लेगा, इंटीग्रेशन यानी इंदिरा गांधी और यूनिटी यानी बस ये याद रख लीजिए, याद रख लेंगे तो यूनिटी तो अपने आप ही जो सरदार पटेल हो जाएगा। ठीक है, तो कंफ्यूजन तो सिर्फ दो में ही है, एक का सोल्यूशन मिल गया तो दूसरे का तो अपने आप मिल जाएगा। ठीक है, तो आई आई याद रखना है, इंटीग्रेशन यानी इंदिरा गांधी। ठीक है, वर्ल्ड फिलोसॉफी डे की बात करें तो थर्ड थर्सडे ऑफ नवंबर को मनाया जाता है। जो फिलोसॉफिया ये वर्ड जो ग्रीक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है द लव ऑफ विजडम. इसके अलावा नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को वर्ल्ड टॉयलेट डे भी मनाया जाता है। वर्ल्ड टॉयलेट ऑर्गेनाइजेशन है, इन्होंने 2001 में जिसका डिक्लेरेशन किया, एस्टैब्लिशमेंट किया और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा 2013 में फर्स्ट बार इसको डिक्लेयर किया गया, world toilet day nineteen of November. इसके अलावा नाइनटीन ऑफ नवंबर को इंटरनेशनल मेंस डे भी मनाया जाता है।
वुमेंस डे मुझे बता दीजिए, वुमन डे वुमेंस डे कब मनाया जाता है? एट्थ ऑफ मार्च को, eighth of March women day, ठीक है। ट्वेंटी ऑफ नवंबर की बात करेंगे तो वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है। 1959 को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली थी, उन्होंने एडॉप्ट किया था एक declaration on rights of child, बाल अधिकार का एक डिक्लेरेशन था, उन्होंने एडॉप्ट किया। और ट्वेंटी ऑफ नवंबर 1989 को जो है वो एक कन्वेंशन को एडॉप्ट किया गया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा। देखिए यहाँ पे भी एक कंफ्यूजन पॉइंट है कि वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे और national children's day, world children's day twenty of November, जबकि नेशनल चिल्ड्रंस डे हुआ है fourteen of November, birth anniversary हमारे जवाहरलाल नेहरू जी की, ठीक है। अफ्रीका इंडस्ट्रियलाइजेशन डे भी 20 नवंबर को मनाया जाता है। थीम क्या थी 2020 की? Inclusive and sustainable industrialisation in the A F C F T A era, ठीक है। चलिए इंदिरा गांधी जी के बारे में बात करें तो इंदिरा इंदिरा प्रियदर्शनी नेहरू, जो जवाहरलाल नेहरू जी की बेटी थी इंदिरा गांधी जी, जिनका जन्म 19 ऑफ नवंबर 1917 को हुआ इलाहाबाद जो भी प्रयागराज में है वहाँ पे। इनकी डेथ थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 1984 में हुई न्यू दिल्ली में। थर्ड प्राइम मिनिस्टर रही, पहली महिला प्राइम मिनिस्टर रही हमारे इंडिया की, ठीक है। इसके अलावा दो बार जो है पीएम रही थी। सबसे पहले उनकी टर्म थी 1967 से लेकर 1977 तक और दूसरी टर्म 1980 से लेकर 1984 तक। और 84 के बाद जो है वो उनके आ, उनके बेटे जो राजीव गांधी जी थे वो प्राइम मिनिस्टर बने। First and only female prime minister of India. अब तक जो है वो और कोई भी महिला प्रधानमंत्री नहीं बनी है हमारे भारत की आज़ादी के बाद में। इसके अलावा सबसे पहले जब वो प्राइम मिनिस्टर बनी तो उनको गूँगी गुड़िया के नाम से जाना जाता था, ये नाम से उनको पुकारा जाता था, चिढ़ाया जाता था। तब लोगों को पता नहीं था कि भाई ये गूँगी गुड़िया आके जाके कैसे रंग दिखाएगी। बाद में जब उन्होंने रंग दिखाए 71 और 71 से लेके 76 तक, 77 तक जब तक वो रही, तब बाद में जो ये गूँगी गुड़िया ने अपने रंग दिखाए तो पूरे देश को हिला के रख दिया। 1969 में 14 बैंक जो थे उनका नेशनलाइजेशन किया, ये एक मूव बहुत ही बढ़िया था। गरीबी हटाओ का नारा लगा दिया उन्होंने 1971 में। 1971 में इंडिया पाकिस्तान वॉर में आ, इंडिया जीता और बांग्लादेश जो है वो इंडिपेंडेंस हुआ। न्यूक्लियर टेस्ट हुआ इनके टाइम पे, फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट था जिनका नाम था स्माइलिंग बुद्धा। सेकंड कब हुआ? 1998 में, जब अटल बिहारी वाजपेयी जी थे तब हमारा सेकंड न्यूक्लियर टेस्ट हुआ 1998 में, जिसका नाम क्या था? ऑपरेशन शक्ति। ऑपरेशन शक्ति। पहले का नाम क्या था? स्माइलिंग बुद्धा। पोखरण वन जिसको कहा जाता है, पोखरण में हुआ, दूसरा भी पोखरण में ही हुआ, इसको पोखरण टू कहा जाता है 1998 को। 18 में 1974 में न्यूक्लियर टेस्ट हुआ। इसके बाद जो है वो पूरा देश हिल गया जब ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून 1975 को जो एक इंटरनेशनल इमर्ज मतलब नेशनल इमरजेंसी जो होती है उसकी घोषणा करी गई। 21 मंथ की जो है वो नेशनल इमरजेंसी लगाई गई इंदिरा जी के द्वारा।
प्रोक्लेमेशन किया गया और फ़खरुद्दीन अली अहमद तब जो गवर्नमेंट जो गवर्नर थे इंडिया के, आर्टिकल 352 जो कहता है ना नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल 352 इसके अलावा एक स्टेट इमरजेंसी होती है। स्टेट इमरजेंसी क्या होती है? आर्टिकल 356 और एक होती है फिनेंशियल इमरजेंसी जिसका आर्टिकल है 360 तो 352, 356 और 360 ये तीनों आर्टिकल इमरजेंसी के रिलेटेड है। जो इंटरनल उन्होंने बोला कि इंटरनल डिस्टर्बेंस है वही रीज़न बना के उन्होंने नेशनल इमरजेंसी की घोषणा की twenty fifth of June nineteen seventy five को, जो 21 मंथ तक चली और आखिर में twenty first of March nineteen seventy seven को जो है वो इस इमरजेंसी नेशनल इमरजेंसी का जो है वो अंत आया। और इस इमरजेंसी के दौरान प्रेस, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, जितने भी मानवाधिकार थे सभी को सस्पेंड करा गया था। इसीलिए बोला गया, इसलिए मैंने बोला था कि ये गूँगी गुड़िया ने आगे जाके जो है वो अपने खतरनाक रंग दिखाए और पूरे देश को हिला के रख दिया। ठीक है, चलिए इसके बारे में कभी डिटेल में डिस्कशन करेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये। इमरजेंसी वाला जो पार्ट है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है, कभी इसमें डिटेल में वीडियो बनाएंगे। ठीक है, चलिए अवार्ड्स की बात करें तो 1971 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया और 2011 में बांग्लादेश फ्रीडम ऑनर भी उनको दिया गया बांग्लादेश के द्वारा। ठीक है, जो इंदिरा गांधी जी है उनका जो बर्थ हमने मनाया नाइनटीन ऑफ नवंबर को, उनकी जो जन्म जयंती थी, तो ये पूरा वीक मनाया जाता है कौमी वीकता के नाम, कौमी एकता वीक के नाम से इंदिरा गांधी के बर्थ के पूरे वीक को। इसमें 19 से लेकर 25 तक डिफरेंट डिफरेंट डेज मनाए जाते हैं। 19 को नेशनल इंटीग्रेशन डे, ट्वेंटी को welfare of minorities day, twenty first को लिंग्विस्टिक हार्मनी डे, बाईस को वीकर सेक्शन डे, तेईस कल्चरल यूनिटी डे, चौबीस को वुमेन्स डे और पच्चीस को कंजर्वेशन डे। इसके अलावा national newborn week, national newborn week 2020 में मनाया गया 15 से लेके 21 नवंबर तक। थीम क्या थी? Quality, equity, dignity for every newborn at every health facility and everywhere. जो नए नवजात शिशु का जन्म होता है उसके लिए एक पूरा वीक मनाया गया 15 से लेके इक्कीस नवंबर तक। ठीक है, वर्ल्ड टॉयलेट ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो 2001 में फॉर्मेशन हुआ, हेडक्वार्टर सिंगापुर में है और इसके फाउंडर जैक सीम करके हैं। ठीक है, 21 नवंबर की बात करें तो वर्ल्ड फिशरीज डे मनाया जाता है। फिशरीज की अगर बात करें तो इंडिया का अभी ग्लोबल जो एक्सपोर्ट होता है फिश में, उसमें इंडिया का फोर्थ रैंक है। इसके अलावा 77% ग्लोबल फिश का प्रोडक्शन अभी इंडिया में होता है और इंडिया में टोटल 2.8 मिलियन यानी 28 लाख लोग अभी जो है वो फिशरीज सेक्टर के साथ जुड़े हुए हैं। वर्ल्ड टेलीविज़न डे 21 नवंबर को ही मनाया जाता है, जब 1924 में 21 नवंबर 1924 में जॉन लोगी बियर्ड करके पर्सन थे जिन्होंने टीवी का आविष्कार किया था। 22 नवंबर को national cadet corps NCC, NCC का जो है फॉर्मेशन डे मनाया गया 2020 को, सेवेंटी सेवेंटी सेकेंड राइजिंग डे ऑफ एनसीसी। इसके अलावा fifty ninth national pharmacy week 2020 को मनाया गया 16 से लेकर 22 नवंबर तक। थीम क्या रही? फार्मासिस्ट फ्रंटलाइन हेल्थ प्रोफेशनल्स। ठीक है, याद रखिएगा फार्मेसी, हेल्थ, वैक्सीन इसके रिलेटेड कोई भी दिन है तो वो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, क्योंकि हमारा 2020 और अभी 21 का साल वो ऑलमोस्ट अभी कोरोना, हेल्थ, पेंडेमिक, वैक्सीन ये वो उसमें ही जाने वाला है और ये हमारे न्यूज़ में ही बहुत रहा है ये टॉपिक, इसीलिए ये फार्मेसी के रिलेटेड, हेल्थ के रिलेटेड जितने भी डेज़ हैं वो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये फार्मासिस्ट जो वीक है, नेशनल फार्मेसी वीक, किसके द्वारा मनाया जाता है? इंडियन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन और दिल्ली फार्मास्यूटिकल ट्रस्ट के द्वारा। ठीक है, एनसीसी के बारे में बात करें, नेशनल कैडेट कॉर्प है जो यूथ विंग है हमारी आर्म्ड फोर्सेज की, जिसका फॉर्मेशन सिक्सटीन ऑफ जुलाई 1948 को हुआ, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। एकता और अनुशासन मोटो है यहाँ का, और अभी डायरेक्टर जनरल इसको हेड कौन कर रहे हैं? तरुण कुमार एच करके। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ November की बात करने वाले हैं तो martyrdom day of Guru Tegh Bahadur, जो नाइन्थ सिख गुरु थे गुरु तेग बहादुर जी, आ, उनकी जो मृत्यु तिथि है वो मनाया जाता है, जिनको औरंगजेब मुगल थे उनके द्वारा किल किया गया था 1675 को, twenty fourth of November 1675 को। उनकी जो एग्जीक्यूशन साइट थी, मतलब जहाँ पे उनकी हत्या करी गई थी, वो साइट को शीशगंज साहिब के तौर पे उसका डेवलपमेंट किया गया जो अभी दिल्ली में है। और क्रेमेशन जहाँ पे उनकी समाधि रखी गई थी वहाँ पे जो है वो गुरुद्वारा रकाबगंज साहिब करके जो है जगह, उसके तौर पे उसको डेवलपमेंट किया गया। तेग बहादुर जी ने अनंतपुर साहिब सिटी पंजाब में जो है उसका फाउंडेशन किया था। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ November की बात करें तो international day for the elimination of violence against women, women के अगेंस्ट में जो वायलेंस होता है उसके आ, उसको याद करने के लिए, उसको रोकने के लिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ November का डे मनाया जाता है। थीम क्या रही 2020 की? Orange the world, fund respond prevent and collect. देखिए यहाँ पे बहुत ही कंफ्यूजन होगा आपको एग्जाम में, यहाँ पे सिर्फ कलर चेंज करके दे देंगे, एक थीम होगी ऑरेंज, दूसरी थीम में दे देंगे पिंक, और हम अपना लॉजिक लगाएंगे कि भाई लड़कियों को पिंक पसंद है तो जो है वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने भी उनकी थीम में पिंक रखा होगा, लेकिन नहीं, ये आपका आंसर गलत हो जाएगा। याद रखना ऑरेंज द वर्ल्ड, ये ऐसा एग्जाम में किया हुआ है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इससे पहले की ईयर की थीम भी कुछ ऐसी ही थी, ठीक है, ऑरेंज करके पीछे का ये पूरा चेंज था, लेकिन आगे तो ऑरेंज ही था इसीलिए। और जब एग्जाम में आया तो यहाँ पे ऑरेंज का पिंक करके भी एक ऑप्शन रख दिया गया, और मोस्ट ऑफ बच्चों ने जो है जिनको ये पता नहीं था, पढ़ा नहीं था, उन्होंने लॉजिक लगा के पिंक आंसर कर दिया और सबका गलत हो गया। ठीक है, याद रखिएगा ऑरेंज आएगा। इसके अलावा एविएशन अवेयरनेस वीक मनाया गया ट्वेंटी थर्ड से लेकर ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ November तक। World investor week by SEBI, security exchange board of India है, उनके द्वारा तेईस से लेकर उनतीस नवंबर तक वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक बनाया गया, जो निवेश करते हैं यहाँ पे। सेबी की बात करें तो जिसका फॉर्मेशन थर्टी ऑफ जनवरी 1992 को हुआ, हेडक्वार्टर अभी मुंबई में है और चेयरमैन अजय त्यागी जी हैं। सेफ ट्रांसपोर्टेशन वीक मनाया गया 2020 को ट्वेंटी फोर्थ से लेकर थर्टी नवंबर तक। ठीक है, गुरु तेग बहादुर जी के बारे में बात करें तो नाइन्थ सिख गुरु रहे। जब उनका जन्म हुआ तो उनका नाम क्या था? त्यागमल करके उनका नाम था। एक अप्रैल 1621 में उनका जन्म हुआ, अमृतसर में हुआ।
उनकी डेथ जो है twenty fourth of November sixteen seventy five को हुई। उनकी समाधि जहाँ पे रखी गई है, समाधि स्थान रकाबगंज साहिब है, न्यू दिल्ली में है। आनंदपुर साहिब की स्थापना की पंजाब में 1665 में। इसके अलावा पटियाला, ये दोनों शहरों की स्थापना गुरु तेग बहादुर जी के द्वारा करी गई। Twenty fourth of November sixteen seventy five को जो थे उनको उनकी हत्या कर दी गई औरंगज़ेब के द्वारा। जब उन्होंने मना जब गुरु तेग बहादुर जी ने मना कर दिया इस्लाम धर्म को अपनाने के लिए, औरंगज़ेब के अंडर में कार्य करने के लिए, तब चांदनी चौक में उनकी हत्या कर दी गई। गुरुद्वारा शीशगंज साहिब है जिसका फॉर्मेशन 1783 में हुआ, जहाँ पे उनकी हत्या कर दी गई थी, गुरु तेग बहादुर सिंह जी की हत्या करी गई थी। सिक्सटीन ऑफ नवंबर की बात करें तो तीन दिन मनाए जाते हैं। एक है national milk day, birth anniversary हमारे मिल्क मैन ऑफ इंडिया और father of a white revolution Verghese Kurien ji की, जिनका birth twenty six of November nineteen twenty one को कोझिकोड केरला में हुआ, जिनको फादर ऑफ वाइट रिवोल्यूशन कहा जाता है। इनके बारे में आगे डिस्कशन करेंगे। हमारा Indian constitution day twenty six of November nineteen forty nine को जो है वो अपनाया गया था। ठीक है, दो डेट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में हमें याद रखनी होती है, एक तो है ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर और दूसरी है twenty six of January. Twenty six of November को 1949 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अपनाया गया था हमारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के द्वारा, और ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी 1950 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो अमल में आया था। ठीक है, वहाँ से इन्फोर्स हुआ था। 2015 में इस दिन की घोषणा करी गई जब वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी थी बी आर आम्बेडकर जी की, जो हमारे बंधारण था, जो हमारा संविधान था, कॉन्स्टिट्यूशन, उसके प्रारूप जो समिति थी, मसौदा समिति, ड्राफ्टिंग कमेटी थी, उसके चेयरमैन हुआ करते थे। ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर दो छब्बीस ग्यारह जो अटैक हुआ था 2008 में, उसके 12 साल हुए, दो हज़ार अभी बीस में ख़त्म हुए। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ नवंबर की बात करें तो eleventh national organ donation day मनाया गया 2020 को। Twenty ninth of November international day of solidarity with the Palestine people, ठीक है, वन एटी वन जो रिजोल्यूशन था, रिजोल्यूशन 181 को अडॉप्ट किया गया twenty ninth of November nineteen forty seven को, कि जब पार्टीशन हो रहा है पैलेस्टीन का और अरब, पैलेस्टीन जो अरब का एक पार्ट है, जो और ज्यूइश जो इसराइल पीपल है, उनका जो पार्टीशन हुआ, तो जब जो पैलेस्टीन लोग हैं उनके साथ जो है वो सहानुभूपूर्ण, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार किया जाएगा, अच्छा व्यवहार किया जाएगा, इसके लिए एक रिजोल्यूशन जो है वो पास किया गया 181 को, जिसको बोलते हैं रिजोल्यूशन 181, और जो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर 1947 को अडॉप्ट किया गया था। इसीलिए ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर को जो है पैलेस्टीन पीपल के लिए डे मनाया जाता है। थर्टीथ ऑफ नवंबर की बात करें तो day of remembrance of all victims of chemical warfare करके मनाया जाता है। इसके अलावा गुरु नानक जी की जो है वो जयंती मनाई जाती है, जिसको हम गुरु पूरब भी कहते हैं, जन्म जयंती को। आ, कौन से दिन पे? कार्तिक पूर्णमासी के दिन पे आ, ये जन्म जयंती मनाई जाती है गुरु नानक जी की, जो सिख धर्म के पहले गुरु थे। वर्गीस कुरियन जी के बारे में बात करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर 1921 को कोझिकोड केरला में उनका जन्म हुआ। नाइन्थ ऑफ सितंबर 2012 में नडियाद गुजरात में इनकी मृत्यु हुई। क्या नाम से जाने जाते हैं? फादर ऑफ वाइट रिवोल्यूशन और मिल्क मैन ऑफ इंडिया। ठीक है, जनरल मैनेजर रहे अमूल के, अमूल की स्थापना उन्होंने ही की थी नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की मदद से, मतलब वो वही है, दोनों एक ही है।
इसके अलावा institute of rural management Anand वहाँ के चेयरमैन रहे। बॉम्बे प्रोविंस जो तब था, आनंद पहले बॉम्बे प्रोविंस में था, उसके बाद गुजरात बना, तब वो गुजरात का एक डिस्ट्रिक्ट बना। बहुत सारे अवार्ड दिए गए, जैसे वर्ल्ड फूड प्राइज है, ऑर्डर ऑफ एग्रीकल्चर मेरिट है 1997 में, पद्मा विभूषण, भूषण, श्री तीनों पद्म अवार्ड्स मिले हुए हैं, और रोमन मैग्सेसे अवार्ड 1964 में उनको दिया गया, एक इंटरनेशनल जो है वो डेजिग्नेशन उनको दिया गया। ऑपरेशन फ्लड स्टार्ट किया। देखिए आपको एग्जाम में पूछेंगे ऑपरेशन जो फ्लड है वो किससे रिलेटेड है, तो ये आपके मिल्क से रिलेटेड है, याद रखिएगा। ऑपरेशन फ्लड वर्गीस कुरियन ने स्टार्ट किया थर्टीन ऑफ जनवरी 1970 को, जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेयरी डेवलपमेंट प्रोग्राम था ऑपरेशन फ्लड, ठीक है, जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है उनके द्वारा स्टार्ट करा गया। ऑब्जेक्टिव्स क्या थे ऑपरेशन फ्लड की, कि मिल्क का प्रोडक्शन हमारे इंडिया में बढ़ाना है, रूरल इनकम को बढ़ाना है, और जो कंज्यूम जो कंज्यूमर्स हैं उनको फेयर प्राइसेस मिलने चाहिए, क्योंकि पहले हम मिल्क से मिल्क है वो यहाँ पे हमारे इंडिया में इतना प्रोडक्शन नहीं हुआ था, हम बाहर से इंपोर्ट करते थे मिल्क, तो हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ता था और उसकी प्राइस भी ऑब्वियसली हाई हुआ करती थी क्योंकि हम बाहर से मंगाते थे। लेकिन ऑपरेशन फ्लड का उद्देश्य यही था कि हमारे यहाँ पे देश में, क्योंकि हमारा जो कंट्री है वो मोस्ट ऑफ रूरल एरिया पे डिपेंडेंट है, आज भी हमारे यहाँ पे सिक्सटी परसेंट जो है वो ग्रामीण भारत है, और ग्रामीण भारत में ये जो डेयरी का उद्योग है वो अच्छे से बिल्कुल चल सकता है वहाँ पे, इसीलिए जो इस पे फोकस किया गया आ, मिल्क पे। और आ, हमारे कंज्यूमर को अगर यहाँ पे हमारे देश में प्रोडक्शन होता है मिल्क का तो वो प्राइस की हमें जो डेफिनेटली उसका रिडक्शन देखने को मिलेगा। इसके अलावा फार्मर की हमारी इनकम है जो डेयरी प्रोडक्ट से रिलेटेड है, उनकी इनकम को बढ़ाना है, उनकी पॉवर्टी को रिड्यूस करना है, ये कुछ आ, ये जो ऑपरेशन फ्लड था उसके उद्देश्य रहे। इसके अलावा द अमूल ट्रिनिटी के नाम पे किसको जाना जाता है, वर्गीस कुरियन, श्री त्रिभुवनदास किशीभाई पटेल एंड हरिचंद मेघादलाय। इन तीनों ने मिलकर अमूल की स्थापना करी थी। अमूल डेयरी जो अभी आनंद में है, गुजरात में है, जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड उसका जो है वो पूरा मैनेजमेंट करती है, ठीक है। बी आर आम्बेडकर जी के बारे में बात करेंगे तो महू महू मध्य प्रदेश में फोर्टीन ऑफ अप्रैल 1891 को उनका जन्म हुआ। सिक्स ऑफ दिसंबर 1956 को उनकी मृत्यु हुई डॉक्टर बी आर आम्बेडकर जी की। कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। उनकी जो समाधि है उसको चैत्य भूमि मुंबई चैत्य भूमि के नाम से जाना जाता है, जो अभी मुंबई में है। हमारे first law and justice minister रहे 47 से लेकर 1951 तक। इसके अलावा इसके पहले चेयरमैन कमेटी चेयरमैन थे, कॉन्स्टिट्यूशन की ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन रहे 1947 से लेकर 1950 तक। डॉक्टर बी आर आम्बेडकर एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुए थे लंदन में, तीनों में पार्टिसिपेट किया। हमारे महात्मा गांधी जी ने जो second round of round table conference हुआ था उसमें पार्टिसिपेट किया था। आर्टिकल 32 है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, जो आ, हमारे जो राइट्स है, फंडामेंटल राइट्स है, फंडामेंटल राइट हमारा पार्ट थ्री, ठीक है, पार्ट थ्री में हमारे फंडामेंटल राइट्स है, इसमें ही आर्टिकल 32 है, जो अगर किसी भी व्यक्ति, किसी भी इंडिविजुअल या किसी भी संस्था के फंडामेंटल राइट्स का हनन होता है, फंडामेंटल राइट्स उनके छीने जाते हैं, तो वो व्यक्ति या संस्था डायरेक्टली जो है वो आर्टिकल 32 से सुप्रीम कोर्ट में जा सकती है, और अगर हाई कोर्ट में जाना है तो आर्टिकल 226।
इससे जो है वो हाई कोर्ट में डायरेक्टली जा सकते हैं अगर किसी के भी फंडामेंटल राइट्स का हनन हो रहा है, उनके छीने, उनसे छीने जा रहे हैं। तो ये आर्टिकल बहुत ही महत्वपूर्ण बताया डॉक्टर बी आर आम्बेडकर ने और इसीलिए उन्होंने आर्टिकल 32 को soul of the constitution and very heart of it कहा। 1923 में बहिष्कृत हितकरणी सभा, जिसको आउटकास्ट वेलफेयर एसोसिएशन कहा जाता है, उसकी स्थापना करी। 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना करी। फोर्टीन ऑफ अक्टूबर 1956 को जो है वो अपने उनके टोटल सिक्स लाख प्लस अनुयायियों के साथ उन्होंने बौद्ध धर्म का जो है वो ग्रहण किया और उनकी लास्ट बुक भी वही उन्होंने लिखी थी, बुद्धा एंड हिज धर्मा। 1990 में बी आर आम्बेडकर ने, बी आर आम्बेडकर जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया, मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया और फोर्टीन ऑफ अप्रैल 1990 से लेकर फोर्टीन ऑफ अप्रैल 1991 तक ये पूरे एक साल को जो है वो ईयर ऑफ सोशल जस्टिस के तौर पे मनाया गया। कुछ वर्क्स के बारे में बात करें तो मूक सेवक, मूक नायक करके जो वीकली थी उनकी शुरुआत करी 1920 में, Janata weekly 1930, the annihilation of caste 1936, the untouchables 1948 और बुद्धा और कार्ल मार्क्स 1956, ये कुछ बुक्स उनके द्वारा लिखी गई। चलिए गुरु नानक देव जी के बारे में बात करेंगे तो जिनका जन्म एज ए नानक हुआ था फिफ्टीन ऑफ अप्रैल 1469 को रायभोई तलवंडी, जो अभी पहले जो पाकिस्तान का भी पार्ट है, अभी वो पाकिस्तान का पार्ट है, पहले दिल्ली का ही पार्ट हुआ करता था, ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान पहले पूरा इंडिया का पार्ट हुआ करता था, अभी जो है वो पाकिस्तान का पार्ट है तलवंडी, वहाँ पे उनका जन्म हुआ, जिनकी मृत्यु ट्वेंटी सेकंड ऑफ सितंबर 1539 को हुई करतारपुर, जो करतारपुर कॉरिडोर हमने बनाया इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, four point five kilometre long एक कॉरिडोर बनाया है, वही करतारपुर कॉरिडोर में उनकी मृत्यु हुई। उनकी जो रेस्टिंग है वो गुरुद्वारा दरबार साहिब करतारपुर में है, जो मैंने आपको अभी बताया करतारपुर पाकिस्तान में है, ठीक है। इसके अलावा बात करें तो इनकी जो जन्म जयंती है वो गुरु नानक जयंती के नाम से मनाते हैं हम। प्रकाश गुरु नानक देव जी इसके नाम से भी जाने जाते हैं, ठीक है। और गुरु नानक जी का बर्थडे हमने अभी बात कर रहे हैं, जन्म जयंती उनके नाम पे मनाई जाती है, कार्तिक पूर्णमासी के दिन मनाई जाती है, ठीक है। इनको बाबा नानक भी कहा जाता है, फादर ऑफ नानक कहा जाता है। फर्स्ट जो दस सिख गुरु हो गए सिख धर्म में, उसके फर्स्ट जो है वो सिख गुरु हुआ करते थे। तीन आइडिया उन्होंने दिए, लंगर, पंगत और संगत। लंगर का मतलब क्या है कि collective cooking and sharing of food, की साथ में खाना खाना और साथ में खाना बनाना और साथ में खाना खाना। इसके अलावा पंगत है कि सबको साथ में बैठना है, कोई भी कास्ट, कास्ट का भेदभाव नहीं रखना है खाना खाने के लिए, कोई भी कास्ट के आप पर्सन हो तो सबको एक ही लाइन में बैठना है, एक ही साथ में बैठना है। अपर कास्ट के लोगों की अलग लाइन होगी, अलग उनके लिए खाना होगा, और लोअर कास्ट के लोगों के लिए अलग खाना, अलग लाइन, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आप कोई भी कास्ट के हो, सबको साथ में बिठाओ, सब साथ में खाना खाएंगे, साथ में खाना बनाएंगे और साथ में खाना खाएंगे। इसके अलावा संगत, संगत यानी डिसीजन मेकिंग, सबको साथ में मिलके जो निर्णय लेना है, डिसीजन मेकिंग करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ अपर कास्ट के लोग जो है वो डिसीजन लेंगे और लोअर कास्ट के लोगों को कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। उनके, उन्होंने एक मोटो दिया कि किरत करो, नाम जपो और वंद छको, यानी वर्क करना है, वर्शिप करनी है और जो भी आपके पास है उसको शेयर करना है। इसके अलावा दसवंध सिस्टम भी उन्होंने शुरू करी एक आइडिया। दसवंध यानी क्या कि अगर आप जो भी कमा रहे हो उसका वन टेंथ, उसका दसवां भाग जो है वो आप नीडी पीपल, जो भी नीडी पर्सन है उनमें बांट दो, ठीक है।
इसके अलावा उन्हें एक सेवा सेवा उनका एक सेंट्रल मोटो रहा और सिख धर्म को उन्होंने सेवा का एक जो है वो पार्ट बनाया। सिख धर्म में आप देखेंगे कि जब भी हम सेवा की सेवा एक वर्ड बोलते हैं कि सबसे ज़्यादा सेवा कौन से धर्म में, कौन से रिलीजन में होते हैं, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में जो है वो सिख धर्म आता है, क्योंकि उनको पहले से ही उनके रिलीजन में जो है वो सिख धर्म में, रिलीजन में जो पहले से ही सेवा को जो है वो सेंट्रल पॉइंट में रखा गया था उनके टीचिंग में, ठीक है, गुरु नानक जी के द्वारा। तो दोस्तों ये था आज का हमारा इंपॉर्टेंट सेशन जिसमें हमने नवंबर महीने के जो इंपॉर्टेंट डेज थे उसके बारे में डिस्कस किया। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। इस वीडियो की PDF आपको जो है हमारे Telegram Channel के ऊपर मिल जाएगी, टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर, जिसके लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में इसकी मैंने लिंक डाली हुई है, वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं इसकी वीडियो की PDF। इसके अलावा भी अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है, कोई भी टॉपिक नहीं समझ आ रहा है, कहीं भी, भी कोई भी प्रॉब्लम है तो हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिख दें, आ, हम उसके ऊपर आपके लिए एक अलग से वीडियो बना देंगे, ठीक है, जिससे आपकी सारी क्वेरी जो है वो रिजॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा इंपॉर्टेंट सेशन। मिलते हैं कोई नेक्स्ट महत्व के मुद्दे के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।